Hindi सिनेमा की वो एक्ट्रेस जिसको bollywood ने नाम दिया द लेडी इन वाइट, एक ऐसी एक्ट्रेस जिन्होंने दुनिया की परवाह नहीं की और आज से 50 साल पहले भी ऐसे बोल्ड सीन्स दिए कि देखने वाले भी हैरान रह गए। वो खूबसूरत होने के साथ इंटेलिजेंट और डिसेंट नज़र आती हैं और पर्दे से ज़्यादा असल ज़िंदगी में उनकी खूबसूरती की चर्चा हुआ करती थी। लेकिन क्या आप जानते हैं कि बेहद कम उम्र में उन्होंने दुनिया भर के कई देशों का भ्रमण किया और उनके चाहने वालों की भी लंबी फहरिस्त बन गई। क्या आप जानते हैं कि इंग्लैंड से तालीम हासिल करने और फर्राटेदार अंग्रेजी बोलने वाली एक्ट्रेस महज पाँच साल की उम्र में एक दिग्गज एक्टर की फ़ैन बन गई और जब फिल्मों में आई तो उन्हीं के साथ Affairs से खूब सुर्खियां बटोरने लगी। जिस एक्टर्स की हम बात कर रहे हैं उनके पांच पांच कथित Affairs की चर्चाएं आज भी होती हैं। शादी की जो ज़्यादा दिनों तक टिकी नहीं और फिर पति से अलग होकर जीवन भर तन्हा ज़िंदगी गुजार रही हैं। साठ और सत्तर के दशक की एक्ट्रेस फिल्म इंडस्ट्री में आते ही छा गई थी। कौन है ये खूबसूरत अदाकारा, चलिए आपको बताते हैं। The lady in white simi grewal ने Hindi फिल्मों से अपने करियर की शुरुआत नहीं की थी। उन्होंने अंग्रेजी film Tarzan goes to India के साथ अपने एक्टिंग करियर की शुरुआत की थी। simi का जन्म 17 अक्टूबर उन्नीस सौ सैंतालीस को हुआ था। लुधियाना में जन्मी simi का पालन पोषण इंग्लैंड में हुआ और उनकी पढ़ाई लिखाई न्यूलैंड हाउस स्कूल में हुई। कहा जाता है कि उनकी मां बेहद खूबसूरत थी। पाँच साल की उम्र में उन्होंने राज कपूर की एक फिल्म आवारा देखी और इसके बाद उनके अंदर फिल्मों में करियर बनाने की लत लग गई। simi एक्टिंग में ही करियर बनाना चाहती थी, लेकिन उनके पिता को ये मंजूर नहीं था। simi स्वभाव से जिद्दी थी और जिद मनवाने के लिए भूख हड़ताल पर बैठ गई। पिता की बेटी की जिद के आगे एक नहीं चली और सिर्फ पंद्रह साल की उम्र में वो मुंबई आ गई। simi राज कपूर से काफ़ी प्रभावित थी और उनके साथ काम करना चाहती थी। इंग्लैंड में पढ़ी थी तो अंग्रेज़ी में पकड़ अच्छी थी और बोलती भी तेज़ी से थी। ऐसे में उन्हें एक अंग्रेज़ी फिल्म मिल गई। फिल्म का नाम था टार्जन गोज टू इंडिया। ये फिल्म तो कुछ कमाल नहीं दिखा पाई, लेकिन simi की खूबसूरती मेकर्स की आंखों में रच बस गई। simi garewal को फिल्म तो मिल रही थी, लेकिन या तो वो बी ग्रेड फिल्में थी या फिर अच्छी फिल्मों में साइड रोल्स। इसी बीच उन्हें सबसे बड़ा ब्रेक मिला फिल्म मेरा नाम जोकर के साथ। फिल्म में simi का रोल इतना लंबा तो नहीं था, लेकिन वो कहानी के आधार बिंदु पर घूमती थी। मिस मैरी के किरदार के लिए उन्होंने खूब पापड़ बेले थे। दरअसल इस फिल्म में राज कपूर के साथ काम करने के लिए उन्होंने अपनी एक आंटी से नंबर लिया। राज साहब को फ़ोन किया और फिर गलत नाम से उनसे बात की। एक दिन राज साहब ने चर्च गेट पर मिलने के लिए बुलाया। राज साहब को इम्प्रेस करने के लिए simi एक लाल गुलाब और खुद की लिखी एक कविता लेकर पहुंची।
मीडिया रिपोर्ट्स की माने तो अपनी मुलाकात के बाद राज कपूर ने उनसे कहा कि मिलते रहा करो, लेकिन simi ने कभी उनसे काम नहीं मांगा। दरअसल वो इस बात को समझ गई थी कि अगर काम होगा तो वो उन्हें देंगे और हुआ भी ऐसा ही। एक दिन simi के घर राज साहब ने फ़ोन किया और उन्हें simi को फिल्म के लिए भेजने को कहा। इस तरह एक्ट्रेस को मिस मैरी का किरदार मिला। ये फिल्म उस दौर की सबसे चर्चित फिल्मों में से एक मानी जाती है। simi garewal ने राज कपूर और सत्यजीत रे जैसे शानदार निर्देशकों के साथ काम किया। उनकी रियल लाइफ की तरह रियल लाइफ भी बेहद खास रही। उनका नाम कभी राज कपूर के साथ तो कभी मनमोहन देसाई के साथ जोड़ा गया। मीडिया रिपोर्ट्स की माने तो उस दौर में कई फिल्मी मैगजीन्स ने राज कपूर के साथ उनके अफेयर के किस्सों को छापा था। 1981 में मनमोहन देसाई के साथ उनका नाम तब जुड़ा जब उनकी एक फिल्म में वो कैमियो रोल में नजर आई। उनके सीरियस Affairs की बात करें तो simi ने अपने ही शो में फैंस के साथ शेयर की थी, जिसमें अपनी ज़िंदगी के उन्होंने तमाम राज खोले थे। सादे लिबास में नजर आने वाली simi की ज़िंदगी में रंग भरने वाले पहले शख्स थे लंदन में उनके पड़ोसी और जामनगर के महाराजा। simi garewal ने एक इंटरव्यू में खुलासा किया कि जब वो 17 साल की थी तभी उन्हें पहली बार प्यार हुआ और ये रिश्ता 3 सालों तक चला। इसके बाद मंसूर अली खान पटौदी के साथ उन्हें प्यार हुआ। दोनों एक दूसरे के प्यार में पागल थे। पटौदी साहब simi को लेकर काफ़ी सीरियस थे और इसलिए उन्हें अपने घर वालों से मिलवाने का फैसला भी कर चुके थे। लेकिन इसी बीच उनकी मुलाकात शर्मिला टैगोर से हो गई और फिर दोनों के रास्ते जुदा हो गए। तीसरा वो शख्स जिसको simi ने अपना हमसफ़र बनाया। 1970 में रवि मोहन से simi garewal ने शादी की थी। simi garewal और रवि मोहन की शादी महज 3 साल ही चल पाई और ये रिश्ता टूट गया। लेकिन 10 साल बाद simi garewal ने एक इंटरव्यू में बताया कि रवि मोहन एक अच्छे इंसान थे, हम दोनों एक दूसरे के लिए वफादार थे, लेकिन ईश्वर ने हम दोनों को एक दूसरे के लिए बनाया ही नहीं था। हम अलग हो गए, लेकिन आज भी उनकी फैमिली के करीब हूँ। खूबसूरत और बिंदास एक्ट्रेस के पास ना पैसे की कमी है ना शोहरत की। 75 साल की उम्र में simi garewal के पास सब कुछ है, अगर कुछ नहीं है तो वो है औलाद का सुख। simi garewal को बच्चा ना होने का अफसोस रहता है। एक इंटरव्यू में एक्ट्रेस ने बताया कि मेरी ज़िंदगी का सबसे बड़ा अफसोस है कि मेरे कोई बच्चा नहीं है। मैं एक बेटी गोद लेने वाली थी, सब कुछ हो गया था। मैं एक अनाथालय गई जहां एक बच्ची मिली, उसके घर वालों ने उसे रेलवे स्टेशन पर छोड़ दिया था। नियम के हिसाब से मुझे उसकी फ़ोटो न्यूज़पेपर में छपवानी पड़ी। 3 महीने तक किसी ने बच्चे की सुध नहीं ली, लेकिन जैसे ही मुझे उसकी कस्टडी मिलने वाली थी, बच्ची के माता-पिता सामने आ गए और मेरा दिल टूट गया।